Hello students, this is Dr. Anju Beniwal from Government Meera Girls College, Udaipur. आज हम सेकेंड ईयर के paper first social research methods में तथ्य के बारे में पढ़ेंगे, डाटा। हम ये मानकर चलते हैं कि किसी भी शोध या अनुसंधान में तथ्य सामग्री यानी कि जो डाटा है उसके महत्व को कम करके आंका नहीं जा सकता, उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। वे अनुसंधान के अंतरंग भाग हैं, बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट हैं, लेकिन साथ ही वे स्रोत भी समान रूप से महत्वपूर्ण हैं जहाँ से कि एक अनुसंधानकर्ता समस्या के विश्वसनीय अध्ययन के लिए सूचना संग्रहित करता है। यानी वो सोर्सेज जिससे कि हम वो डाटा कलेक्ट करते हैं वो सोर्सेज भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने महत्वपूर्ण डाटा हैं। तथ्य सामग्री की विश्वसनीयता विश्वसनीय स्रोतों पर निर्भर है कि अगर हमारे स्रोत विश्वसनीय हैं तो हम जो डाटा कलेक्ट कर रहे हैं वो भी विश्वसनीय होंगे, जो कि अनुसंधानकर्ता के बोझ को महत्वपूर्ण रूप से हल्का कर देते हैं। क्योंकि कोई भी रिसर्चर हो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा बोझ इस बात का होता है कि वो जो भी डाटा कलेक्ट कर रहा है, जो भी सूचनाएँ एकत्रित कर रहा है, जो भी जानकारी इकट्ठा कर रहा है वो विश्वसनीय हो। और वो तभी पॉसिबल है कि उस जानकारी को इकट्ठा करने के लिए विश्वसनीय स्रोतों को यानी सोर्सेस को काम में ले। एक अनुसंधानकर्ता अपने अनुसंधान में तथ्य सामग्री को आधार मानकर चलता है, जो भी उसका डाटा होता है उसको अपना बेस मानकर चलता है और तथ्य सामग्री के अभाव में वह अपना अनुसंधान कार्य संचालित नहीं कर सकता। जब तक कोई जानकारी नहीं होगी, कोई तथ्य नहीं होंगे, तब तक हम किसी भी रिसर्च को आगे नहीं बढ़ा सकते। केवल कल्पनाओं और आदर्शों को सामने रखकर कोई भी रिसर्चर विश्वसनीय वैज्ञानिक और तार्किक परिणामों को प्राप्त नहीं कर सकता। आप कल्पनाओं में बात नहीं कर सकते, काल्पनिक बातों को आधार नहीं बना सकते। इसके लिए आपको विश्वसनीय डाटा आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। जब तक कि उसे डाटा उपलब्ध नहीं होंगे तब तक वह ना तो विश्लेषण कर सकता है और ना ही अपने अध्ययन विषय का उपयोग कर सकता है। आधुनिक समय में जब हम सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्रों में अनुसंधान की प्रकृति की बात करते हैं तो हम वैज्ञानिक पद्धति के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं। हम ये मानकर चलते हैं कि उससे संबंधित साधन जो हैं वो भी तकनीकी प्रकृति के होते जा रहे हैं और तथ्य सामग्री का स्वरूप जो है वो भी उसी के अनुकूल परिवर्तित होता जा रहा है।
अनुसंधान की सफलता हमेशा इस बात पर निर्भर करती है कि तथ्य सामग्री के स्रोत विश्वसनीय है या नहीं है। विश्वसनीय स्रोतों के अभाव में तथ्य सामग्री के संकलन में भी कुछ न कुछ कमियाँ या दोष आ जाते हैं। कोई भी अनुसंधान करता हो, उसको अनुसंधान कार्य शुरू करने से पहले तथ्य सामग्री के भेद किस किस प्रकार का तथ्य सामग्री कौन कौन से डेटा हैं तथा स्रोतों के विभिन्न प्रकारों का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। एक तो उसे ये पता होना चाहिए कि किस किस तरह की सूचना उसको इकट्ठा करनी है। दूसरा कौन कौन से सोर्सेज हैं कौन कौन से स्रोत हैं जिससे कि वो उन सूचनाओं को इकट्ठा कर सकता है, उसके बारे में उसको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सामाजिक अनुसंधान में तथ्यों के प्रकार भी अलग अलग होते हैं और उसके स्रोत भी विभिन्न प्रकार के होते हैं। जिन तथ्य सामग्री का अनुसंधान में विशेष महत्व है, उसे हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला है प्राथमिक तथ्य सामग्री, Primary data, और दूसरा है द्वितीयक तथ्य सामग्री, सेकेंडरी डेटा। अब अगर हम सबसे पहले प्राथमिक तथ्य सामग्री की बात करें तो प्राथमिक सामग्री या Primary Data उसे कहते हैं जिसके अंतर्गत अनुसंधानकर्ता स्वयं घटनास्थल पर जाकर या संबंधित व्यक्तियों से साक्षात्कार, प्रश्नावली और अनुसूची द्वारा तथ्य, सूचनाएँ, आंकड़े, जानकारी इकट्ठा करता है। यानी अनुसंधानकर्ता खुद सबसे पहले उस जानकारी को इकट्ठा करता है। इसे प्राथमिक इसीलिए कहा जाता है क्योंकि अनुसंधानकर्ता पहली बार सामग्री को मूल स्रोतों से प्राप्त करता है। अब ये मूल स्रोत कोई भी हो सकता है, कोई व्यक्ति हो सकता है या कोई स्थल, घटना स्थल हो सकता है या उस, उस समस्या से जुड़ा हुआ कोई भी व्यक्ति जिससे कि वो पहली बार जाकर पूछेगा या देखकर कोई सूचना को इकट्ठा करना। तो पहली बार जो भी जानकारी कोई रिसर्चर खुद इकट्ठा करता है उसे हम Primary Data कहते हैं। इस सामग्री को क्षेत्रीय सामग्री की भी संज्ञा दी जाती है क्योंकि रिसर्चर स्वयं उस क्षेत्र में जाकर निरीक्षण करता है, यानी कि ऑब्जर्वेशन करता है, अवलोकन करता है और जो संबंधित लोग हैं उनसे संपर्क स्थापित करता है। अगर हम पीवी यंग की एक डेफिनेशन लें तो उसके अनुसार प्राथमिक तथ्य सामग्री प्रथम स्तर पर इकट्ठी की जाती है एवं इसके संकलन तथा प्रकाशन का उत्तरदायित्व उस अधिकारी पर रहता है जिसने मौलिक रूप में उसे एकत्र किया था। बहुत ही इम्पोर्टेंट डेफिनेशन है। दो चीज़ें इससे निकल कर आती हैं कि पहला तो कि ये जो सामग्री है वो प्राथमिक स्तर पर इकट्ठी की जाती है। दूसरा, इसके संकलन और प्रकाशन का उत्तरदायित्व जो है वो उस व्यक्ति के ऊपर रहता है जो कि इसे इकट्ठा करता है। तो प्राथमिक तथ्य सामग्री को इकट्ठा करने के दो स्रोत हैं। पहला है समस्या से संबंधित व्यक्ति द्वारा। ये व्यक्ति न केवल भूत की बातों का ज्ञान कराते हैं, यानी भूतकाल में जो कुछ घटित हुआ है उसके बारे में ज्ञान कराते हैं, बल्कि अपने अनुभव के आधार पर भी उन घटनाओं का भविष्य बता सकते हैं। यानी कि आपने सबसे पहले कोई एक समस्या ली और उस समस्या से संबंधित कोई भी व्यक्ति जो कि उस समस्या से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से जुड़ा हुआ है, उस व्यक्ति से आप बात करेंगे। और उसके बाद जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल अभी आपने एक समस्या ली कि ऑनलाइन क्लासेस से बच्चों के ऊपर या बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, तो इसके लिए हम सबसे पहले उन बच्चों से मिलेंगे जो कि उस समस्या से रूबरू हो रहे हैं, यानी वो बच्चे जो कि ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रहे हैं। तो हम उस बच्चे से मिलकर इस समस्या के बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे कि बेसिकली जब वो ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं तो उस दौरान उन्हें किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके साथ साथ हम उन डॉक्टर से भी कांटेक्ट करेंगे जिससे कि जो बच्चों के डॉक्टर हैं, जो आई स्पेशलिस्ट हैं, जिनके जो जिनके पास की ऐसे बच्चे ज़्यादातर अपनी समस्याएँ लेकर आते हैं जो कि ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने के बाद अपनी आइज़ में कोई ना कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। या हम साइकेट्रिस्ट से मिलेंगे, मानसिक समस्याओं को देखने वाले डॉक्टर से, जिनके पास ऐसे बच्चे या उनके पेरेंट्स आ रहे हैं जो कि अपने बच्चों की मानसिक समस्याओं को लेकर परेशान हैं ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू। तो ये हमने देखा कि उस समस्या से संबंधित वो बच्चा हो सकता है, वो डॉक्टर्स हो सकते हैं, तो उनसे हम उस प्रॉब्लम से संबंधित ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। दूसरा होता है प्रत्यक्ष अवलोकन द्वारा। अनुसंधानकर्ता स्वयं किसी समूह या संगठन के संबंध में तथ्यों का निरीक्षण करके भी जानकारी प्राप्त कर सकता है, यानी हम लोग देखकर भी उस समस्या के संबंध में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये वो चीज़ हुई कि पहली बार कोई भी रिसर्चर किसी भी समस्या के संबंध में जब कोई जानकारी खुद प्राप्त करता है, अपने लेवल पे प्राप्त करता है, तो उसे हम PRIMARY DATA कहते हैं। और ये PRIMARY DATA उसे समस्या से संबंधित व्यक्ति से बात करके भी प्राप्त होता है और प्रत्यक्ष अवलोकन द्वारा भी प्राप्त हो सकता है। कुछ चीज़ें वो ऑब्जर्व करके भी जानकारी प्राप्त कर सकता है और कुछ बातों के लिए उसे लोगों से बात करनी पड़ती जो कि उस समस्या से संबंधित हों।
दूसरा, इसके अंदर हम अगर बात करें कि कौन-कौन सी सावधानियाँ उनको रखनी चाहिए, तो अनुसंधानकर्ता जो है उसको सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली चीज़ ये होती है कि कोई भी अनावश्यक सामग्री एकत्रित ना करे, कोई भी ऐसा डाटा जो है वो कलेक्ट ना करे जो कि उसकी समस्या से संबंधित ना हो। दूसरा, प्रत्यक्ष निरीक्षण द्वारा जिन तथ्यों को एकत्र किया जाता है उनके प्रति पक्षपातपूर्ण रवैया ना अपनाएँ। कुछ जानकारी जब वो देखकर अवलोकन के द्वारा एकत्र करता है तो उस दौरान किसी भी प्रकार का बायस्ड नेचर उसको नहीं रखना चाहिए, पक्षपातपूर्ण रवैया नहीं अपनाना चाहिए। जो चीज़ें जैसी दिख रही हैं उसको वैसा ही एक्सेप्ट करना चाहिए, उसके अंदर अपने विचारों का, अपनी सोच का समावेश नहीं करना चाहिए। सामग्री अव्यवस्थित ढंग में एकत्र नहीं करनी चाहिए। जो भी डाटा कलेक्ट किए जा रहे हैं, जो भी जानकारी इकट्ठा की जा रही है, वो अरेंज्ड फॉर्म के अंदर होनी चाहिए, व्यवस्थित रूप से होनी चाहिए। जो प्राथमिक तथ्य सामग्री एकत्र किए गए हैं उनमें कोई बड़ा परिवर्तन ना हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने जो भी जानकारी इकट्ठा की है उसमें कोई मेजर चेंजेस आपको थोड़े टाइम बाद देखने को मिले। छोटे मोटे चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि हम सोशल इवेंट्स की स्टडी कर रहे हैं, सोशल प्रॉब्लम्स की स्टडी कर रहे हैं और उसमें हम सोशल बिहेवियर की, ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी कर रहे हैं, तो वहाँ कुछ चेंजेस, छोटे मोटे चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन मेजर चेंजेस उसमें नहीं होने चाहिए। अब जैसा मैंने आपको बताया था कि डाटा दो प्रकार के होते हैं, primary data and secondary data. हम Primary Data की बात कर चुके हैं। Primary Data के दो स्रोत होते हैं, समस्या से संबंधित व्यक्ति और प्रत्यक्ष अवलोकन द्वारा। अब हम बात करते हैं सेकेंडरी Data की। सेकेंडरी Data क्या होता है? ये इसके जस्ट अपोजिट होता है। सेकेंडरी Data भी कम महत्वपूर्ण नहीं होता है। ये वो आंकड़े हैं जो कि अध्ययनकर्ता प्रकाशित या अप्रकाशित प्रलेखों, डॉक्यूमेंट्स, पत्र, डायरी आदि से प्राप्त करता है। अगर हम इसके संदर्भ में पीवी यंग की डेफिनेशन देखें तो उसके अनुसार द्वितीयक सामग्री वह है जिसे मौलिक स्रोतों से एक बार प्राप्त करने के बाद एकत्र किया गया है, जिसका प्रकाशित अधिकारी उनसे अलग है जिसने प्रथम स्तर पर सामग्री इकट्ठा करने की को नियंत्रित किया था। जस्ट अपोजिट डेफिनेशन है। इसमें भी दो बातें हैं।
पहला तो ये कि इसे मौलिक स्रोतों से एक बार प्राप्त करने के बाद इकट्ठा किया गया है, यानी पहले इसे किसी और ने एकत्र किया, उसके बाद हम उससे जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। लाइकवाइज जो Primary Data हैं, जो किसी के लिए Primary Data थे, वो किसी सेकंड पर्सन के लिए उसके सेकेंडरी डेटा हो जाते हैं। आपने कोई जानकारी इकट्ठा की और आपके द्वारा इकट्ठा की गई जानकारी को अगर कोई दूसरा व्यक्ति काम में लेता है तो वो उस व्यक्ति के लिए सेकेंडरी डेटा होंगे। इसलिए उस डेटा पर अधिकार भी पहले व्यक्ति का ही होता है, दूसरे व्यक्ति का नहीं होता। अब इसके भी दो स्रोत होते हैं। उसमें पहला है व्यक्तिगत प्रलेख, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स, दूसरा है सार्वजनिक प्रलेख, पब्लिक डॉक्यूमेंट्स। व्यक्तिगत प्रलेख वो होते हैं जिनमें कि व्यक्तिगत डायरियाँ, पत्र, संस्मरण, ये सारी चीज़ें आती हैं जो कि आपके पर्सनल थॉट्स से रिलेटेड होते हैं, जो आपके पर्सनल होते हैं, जिनको, जिनके अंदर आप अपने पर्सनल व्यूज़ को लिखते हैं, अपनी पर्सनल फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं, चाहे वो डायरी हो, पत्र हो या फिर आपके कोई संस्मरण हो, उसके अंदर व्यक्ति अपनी पर्सनल लाइफ को डिटेल्स में लिखता है और अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करता है, वो उसके पर्सनल होते हैं। दूसरा है पब्लिक डॉक्यूमेंट्स, जिसके अंदर की पुस्तकें, बुक्स आती हैं, रिपोर्ट्स आती हैं, रिकॉर्ड्स आते हैं, ये सारी चीज़ें पब्लिक के लिए ओपन होती हैं, सब लोग उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, इसलिए हम उसको पब्लिक डॉक्यूमेंट्स कहते हैं। अब इसके अंदर भी आपको कुछ प्रिकॉशंस रखने की ज़रूरत होती है। जब आप सेकेंडरी डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं तो उन सेकेंडरी डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको कुछ सेकेंडरी डेटा कलेक्शन के अंदर भी कुछ प्रिकॉशंस रखनी चाहिए। तो जिस सा, जिस सामग्री का संकलन किया जा रहा है वह वर्तमान अध्ययन के लिए उपयोगी है या नहीं है, ये चीज़ ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि फर्स्ट में भी हमने देखा था कि जो भी डेटा कलेक्ट करें, चाहे वो Primary Data हो या सेकेंडरी डेटा हो, वो आपके रिसर्च के लिए उपयोगी होना ज़रूरी है, आपके अध्ययन के लिए उपयोगी होना ज़रूरी है। इस बात को ध्यान में रखकर ही डेटा कलेक्ट किए जाने चाहिए। दूसरा, वह जिस भी द्वितीयक सामग्री को एकत्र कर रहा है वह उसके अध्ययन विषय के लिए पर्याप्त होनी चाहिए। यानी आपने जो भी डेटा कलेक्ट किया वो आपकी स्टडी के लिए, आपके टॉपिक के लिए सफिशेंट होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं हो कि आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली, डेटा कलेक्ट कर लिए, लेकिन वो सफिशेंट नहीं होंगे तो उस कंडीशन में वो यूज़लेस हो जाएँगे।
अब इसके बाद हम बात करते हैं, अभी इस वीडियो में हम सिर्फ Primary Data जो है उसी पे बात कर रहे हैं। तो Primary Data के अंदर हमने सोर्सेज ऑफ डेटा की जब बात की थी कि सोर्सेज ऑफ Primary Data को कलेक्ट करने के सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, तो हम अगर सोर्सेज ऑफ डेटा की बात करते हैं तो उसके दो सोर्सेज होते हैं। जैसे कि हमने कहा था कि डेटा के साथ-साथ सोर्सेज भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आपके अगर सोर्सेज विश्वसनीय हुए, रिलायबल हुए, जिन सोर्सेज से आपने डेटा कलेक्ट किया है वो सोर्सेज अगर रिलायबल होते हैं तो आपके डेटा की रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। अगर आपके सोर्सेज जो है वो विश्वसनीय हैं तो जो जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं, जो तथ्य आप एकत्र कर रहे हैं, उनकी विश्वसनीयता बढ़ जाती है। तो अगर हम सोर्सेज ऑफ डेटा की बात करें, स्रोतों की बात करें, तो तथ्य सामग्री को एकत्र करने के लिए हम बहुत सारे सोर्सेज को काम में लेते हैं, बहुत सारे स्रोत को काम में लिया जाता है और ये अनुसंधानकर्ता के स्वयं पर निर्भर करता है कि वह किन-किन स्रोतों से अपने अध्ययन से संबंधित डेटा को एकत्र करना चाहता है। This all depends on the researcher. अतः अनुसंधान की आवश्यकता पर निर्भर करता है कि कौन-कौन से स्रोत आवश्यक हैं या अनावश्यक हैं, संगत है या असंगत हैं, आपका टॉपिक किस तरीके का है, उस पर भी ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। उसे इस बात पर ध्यान देना आवश्यक है कि सामग्री स्रोत विश्वसनीय तथा सुलभ हों। जो भी सोर्सेज हैं वो विश्वसनीय होने चाहिए और सुलभ होने चाहिए ताकि वह अंधेरे में ना भटकता रहे। कई बार हम, अ, रिसर्च करने के लिए निकलते हैं तो हमें डाटा कलेक्ट करने के लिए जिन सोर्सेज को हम काम में लेते हैं, कई बार वो सोर्सेज सफिशिएंट नहीं होते हैं, तो उस कंडीशन के अंदर रिसर्चर भटकता ही रह जाता है कि वो अपनी डाटा को किस तरीके से कलेक्ट करे, अपनी सूचनाएँ, तथ्य, जानकारी को किस प्रकार से इकट्ठा करे। सामान्यतः स्रोतों को प्रलेखीय और क्षेत्रीय स्रोतों में विभाजित किया जाता है। जनरली, अ, डॉक्यूमेंटेड या फील्ड सोर्सेज के अंदर विभाजित किया जाता है कि इसके द्वारा हम जैसे कहते हैं प्रलेखीय स्रोतों के अंदर जो, अ, प्रकाशित और अप्रकाशित रिपोर्ट्स हैं, पांडुलिपियां हैं, पत्र हैं, डायरी है, वो सारे शामिल हो जाते हैं। और क्षेत्रीय जो स्रोत होते हैं उसमें उन जीवित व्यक्तियों को शामिल किया जाता है जिनको सामाजिक परिस्थितियों के बारे में ज्ञान हो तथा उसमें हुए परिवर्तन की जानकारी हो। जनरली दो के पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर दिया, कर दिया जाता है। एक तो आपका हो जाता है क्षेत्रीय स्रोत यानी कि फील्ड सोर्सेज, और दूसरा आपका हो जाता है जिसे कि हम बोलते हैं डॉक्यूमेंट सोर्सेज। तो डॉक्यूमेंट सोर्सेज के अंदर आपके, अ, जो पब्लिश्ड और अनपब्लिश्ड डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो आ जाते हैं। लेकिन हम यहाँ पर दो इसको बर्गले जो था, प्रोफेसर बैगले, उसके अनुसार दो प्रमुख स्रोत थे, primary source and secondary source. Primary source के अंतर्गत समस्या से संबंधित व्यक्ति तथा निरीक्षण आते हैं और सेकेंडरी सोर्सेज के अंदर सरकारी, गैर सरकारी संस्थाओं, प्रकाशित और अप्रकाशित प्रलेखों आदि को शामिल किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रत्यक्ष स्रोत की, डायरेक्ट सोर्सेज की। प्राथमिक स्रोत उन स्रोतों को कहते हैं जिनसे कि अनुसंधानकर्ता स्वयं प्रथम बार तथ्यों तथा विभिन्न सूचनाओं को इकट्ठा करता है। प्राइमरी सोर्सेज बेसिकली वो सोर्सेज हैं जिनको कि रिसर्चर पहली बार खुद जो है डाटा कलेक्शन के लिए काम में लेता है। वह इन तथ्यों को अपनी आवश्यकता अनुसार एकत्र करता है। तथ्यों के एकत्र करने में उसका व्यक्तिगत लगाव भी काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। पर्सनल अटैचमेंट जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जिस संबंध में तथ्यों को संकलन करना है उसका भली भांति निरीक्षण करके व्यर्थ को छोड़ दिया जाता है और उपयोगी सामग्री को प्राप्त करने की कोशिश करता है। अब प्राइमरी सोर्सेज के टाइप्स की अगर हम बात करें, प्रकारों की बात करें, तो उसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, प्रत्यक्ष स्रोत और अप्रत्यक्ष स्रोत। प्राइमरी सोर्सेज में direct sources and indirect sources. Direct sources क्या होते हैं? अनुसंधानकर्ता स्वयं अध्ययन स्थल पर जाकर अपनी समस्या से संबंधित घटनाओं तथा व्यवहारों का निरीक्षण करता है। खुद गया है डायरेक्ट, इसलिए हम उसको प्रत्यक्ष बोल रहे हैं, डायरेक्ट अप्रोच है ना। खुद जाता है घटना स्थल पर, घटनाओं को देखता है, लोगों के व्यवहारों का निरीक्षण करता है, ऑब्जर्वेशन करता है, समुदाय के विभिन्न लोगों से संपर्क स्थापित करता है, फिर उनसे सूचनाएँ प्राप्त करने की कोशिश करता है। वह घटना स्थल का स्वयं की आँखों से निरीक्षण करता है। इसके साथ साथ जिन जिन भी घटनाओं या कार्यक्रमों में भाग ले सकता है वह भाग लेता है। केवल दर्शक नहीं बना रहता। ये अवलोकन जो है विभिन्न प्रकारों पर निर्भर करता है कि किस प्रकार का अवलोकन है। देखिए, अवलोकन जो होता है वो भी तीन प्रकार का होता है। अगर हम सबसे पहले डायरेक्ट सोर्स की बात करें तो दैट इज़ अवलोकन। अवलोकन तीन प्रकार का होता है। किसी भी घटना स्थल पे गया, अपनी समस्या से संबंधित घटना स्थल पे गया और वहाँ पे कुछ चीज़ों को उन्होंने देखा और उसके बाद में उस जानकारी को इकट्ठा किया।
तो ये अवलोकन तीन प्रकार का होता है, ये ऑब्जर्वेशन थ्री टाइप्स का होता है। पहला होता है सहभागी अवलोकन, जिसे हम लोग बोलते हैं पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। सहभागी नाम से ही पता लग रहा है कि खुद का भाग लेना, स्वयं का भाग लेना। पार्टिसिपेंट यानी इसके अंदर आप एज अ पार्टिसिपेंट काम करेंगे। इसमें निरीक्षणकर्ता समूह में अपनत्व का अनुभव करता है। उसकी भावनाएँ और दृष्टिकोण समूह की भावनाओं और दृष्टिकोण से मिल जाते हैं। यानी सबसे पहले तो वह जाकर उस ग्रुप के अंदर रैपो बिल्ड करता है, जिससे कि समूह के लोग उसे अपने ही समूह का हिस्सा मानने लगे। वो उसे, उस पर इतना भरोसा करने लगे कि उसके साथ साथ वो अपनी बातें शेयर कर सकें और उसे अपने ग्रुप में शामिल होने दें। इसका लाभ ये होता है कि समूह के रीति रिवाजों, व्यवहारों को वह बहुत नज़दीक से समझ पाता है। वह केवल दर्शक बनकर ही नहीं रहता, बल्कि एक सक्रिय निरीक्षणकर्ता बन जाता है, एक्टिव ऑब्जर्वर बन जाता है। समुदाय के लोगों को पता ही नहीं चलता कि वह है उनके व्यवहार रीति रिवाजों का अध्ययन कर रहा है। अतः उसके अध्ययन में उन लोगों के स्वाभाविक व्यवहार के कारण पक्षपात नहीं आ पाता, क्योंकि वह बिल्कुल स्वाभाविक व्यवहार का अवलोकन करता है। उस ग्रुप के लोगों को ये पता ही नहीं चल पाता कि वो ऑब्जर्वेशन कर रहा है, वह कहीं ना कहीं उनका अध्ययन कर रहा है। इतना ज़्यादा वो उस समूह में घुल मिल जाता है, उसका हिस्सा बन जाता है कि वह वास्तविक तथ्यों को एकत्र कर पाता है। दूसरा प्रकार होता है असहभागी अवलोकन। अब ये जस्ट अपोजिट हो गया। इसके अंतर्गत रिसर्चर स्वयं सक्रिय भाग ना लेकर तटस्थ भाव से कार्यक्रमों का निरीक्षण करता है, यानी दूर बैठकर सिर्फ ऑब्जर्व करता है, वो हिस्सा नहीं बनता, उस समूह का हिस्सा नहीं बनता। वह समूह के कार्यक्रमों और व्यवहारों से अलग रहकर ही निरीक्षण करता है, इसलिए उसका नाम होता है असहभागी अवलोकन। इसी का एक तीसरा पार्ट होता है अर्ध सहभागी निरीक्षण, क्वासी पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। ये जो टाइप है, ये ऊपर के जो दोनों टाइप थे, participant observation and non participant observation, उन दोनों का मिला जुला रूप है। इस प्रकार के निरीक्षण में सहभागी और असहभागी निरीक्षण दोनों के गुण पाए जाते हैं। इसमें अनुसंधानकर्ता कुछ कार्यक्रमों में तो भाग लेता है और कुछ कार्यक्रमों में दूर बैठ के ही अवलोकन करता है।
इसके बाद दूसरी बात होती है साक्षात्कार के द्वारा। कई बार प्रत्यक्ष स्रोत में निरीक्षण के अलावा अनुसंधानकर्ता कभी कभी समस्याओं के बारे में जानकारी समुदाय के लोगों से सीधी बातचीत के द्वारा भी प्राप्त कर लेता है। साक्षात्कार इंटरव्यू आपने देखा होगा कि किस तरह से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के सामने बैठकर सवाल पूछता है और दूसरा व्यक्ति उसका जवाब देता है, दैट इज़ इंटरव्यू. तो कई बार अनुसंधानकर्ता जो होता है वो साक्षात्कार करके भी अपने विषय से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकता है। प्राथमिक सूचना प्राप्त करने का ये प्रमुख स्रोत है। इसमें अनुसंधानकर्ता स्वयं स्थानीय लोगों से संपर्क स्थापित करता है, फिर उनसे बातचीत करता है, संबंधित तथ्यों को प्राप्त करता है, क्योंकि ये माना जाता है कि जो स्थानीय लोग हैं वो स्थानीय समस्याओं के बारे में ज़्यादा जानकारी रखते हैं और उनसे संबंधित अन्य स्रोतों का भी ज्ञान होता है। अतः उनसे निजी स्तर पर वार्तालाप द्वारा विश्वसनीय और लाभप्रद सामग्री प्राप्त की जा सकती है। जो स्थानीय लोग होंगे वो स्थानीय समस्याओं के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकते हैं। यदि किसी ऐतिहासिक स्थल के बारे में जानकारी प्राप्त करनी हो तो उस कंडीशन में क्या करना चाहिए कि रिसर्चर क्या करता है कि जो बुज़ुर्ग लोग हैं वो सबसे ज़्यादा स्थानीय जानकारी रखते हैं, तो बुज़ुर्गों, स्थानीय जानकारों, संबंधित पुजारियों, भोपों, मठाधीशों, इनसे साक्षात्कार कर सकता है और प्राथमिक जानकारी जो है वो प्राप्त कर सकता है। अनुसंधानकर्ता को ये ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि यदि व्यक्ति साक्षात्कार स्वीकार करने से मना करता है, अगर कोई व्यक्ति मना कर देता है इंटरव्यू देने से, तो उस व्यक्ति पर किसी भी प्रकार का दबाव नहीं बनाया जाना चाहिए, क्योंकि वह बिना दिलचस्पी के परेशान होकर विश्वसनीय जानकारी नहीं देगा। अगर अगर आप फोर्सफुली किसी को कहेंगे कि इसके बारे में जानकारी दो, तो हो सकता है कि आपके दबाव में आकर आपको कुछ बता दे, लेकिन वो कितना सही है इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। इसलिए अगर कोई व्यक्ति खुश होकर आपको इंटरव्यू देने के लिए तैयार होता है तो उस कंडीशन में उससे साक्षात्कार किया जाना चाहिए। अगर कोई खुश होकर साक्षात्कार नहीं देना चाह रहा है तो उसको फोर्स नहीं करना चाहिए। तीसरा एक स्रोत होता है अनुसूचियाँ, शेड्यूल्स। अनुसूची के अंदर प्रश्न तथा खाली सारणियाँ दी हुई होती हैं। रिसर्चर स्वयं सूचनादाताओं के पास जाकर उनसे प्रश्न पूछता है और उत्तर को उन अनुसूचियों में अपने हाथ से भरता है, यानी उत्तर जो है वो रिसर्चर के द्वारा ही भरा जाता है। अनुसूची का उद्देश्य उत्तरदाताओं से उत्तर पाकर अनुसंधान में वैषयिकता यानी कि ऑब्जेक्टिविटी लाना है। ये पद्धति बड़ी लाभप्रद और उपयोगी होती है।
इसमें प्रश्नों को तोड़ मरोड़ कर नहीं पूछा जाता। प्रश्नों का क्रम जो होता है वो एक सा रहता है, एक के बाद एक जो प्रश्न होता है वो एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। प्रश्नों के लिखित रूप में होने के कारण अनुसंधानकर्ता जो है उसको अनावश्यक रूप से किसी प्रश्न को याद रखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, अन्यथा वह कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना भूल भी सकता है। लेकिन चूँकि उसके विषय से संबंधित सारे प्रश्न उस अनुसूची में लिखे हुए होते हैं, इसलिए किसी भी प्रश्न के भूलने की गुंजाइश नहीं रहती। और साक्षात्कार की विधि जो है वो बड़ी जटिल सी लगती है, उत्तरदाता प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित भी हो जाता है। इस प्रकार के दोष अनुसूची पद्धति में नहीं पाए जाते। अनुसूचियों से प्राप्त सूचना निष्पक्ष होने के कारण बड़ी उपयोगी रहती है। ये स्रोत तभी लाभप्रद हो सकता है जब अध्ययन क्षेत्र बहुत विस्तृत ना हो। जो बहुत बड़ा अध्ययन क्षेत्र अगर होगा, अगर हमें बहुत सारे लोगों की स्टडी करनी है और वो बहुत सारे लोग बहुत बड़े क्षेत्र में फैले हुए हैं, तो वहाँ पर अनुसूची पद्धति जो है वो काम में लाना मुश्किल होता है। लेकिन अगर हमारा एरिया छोटा है तो उस कंडीशन के अंदर ये स्रोत काफ़ी सही रहेगा। वर्तमान समय के अंदर ये स्रोत काफ़ी लोकप्रिय होता जा रहा है। इसके द्वारा अशिक्षित लोगों से भी सूचना प्राप्त करने में कठिनाई नहीं रहती। जनरली जो प्रश्नावली के अंदर रहता है अनुसूची में वो परेशानी नहीं रहती, क्योंकि उत्तर रिसर्चर को ही लिखने होते हैं, इसलिए उत्तरदाता का पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है। जो थोड़ी सी कठिनाई है वो ये आ सकती है कि स्थानीय भाषा के कारण, जिसका निवारण वहाँ के जो स्थानीय पढ़े लिखे लोग हैं उनकी हेल्प लेकर की जा सकती है कि अगर आपको किसी क्षेत्र विशेष की भाषा नहीं आती है तो उस क्षेत्र विशेष में रहने वाले जो पढ़े लिखे लोग हैं आप उनके पास जाकर उनकी हेल्प ले सकते हैं कि हमें भाषा में कुछ, भाषा संबंधी कुछ समस्या हो रही है, तो हो सकता है कि वो आपकी बात को आगे तक पहुंचाए और जो उत्तरदाता है उसकी बात को आप तक पहुंचाने में मदद करे। अब हम बात करते हैं इनडायरेक्ट सोर्सेज की। तो आपने देखा कि प्राइमरी सोर्स के डायरेक्ट सोर्सेज होते हैं और इनडायरेक्ट सोर्सेज होते हैं। और डायरेक्ट सोर्सेज में आपने देखा अवलोकन, साक्षात्कार और अनुसूचियां हैं जिनके द्वारा अनुसंधानकर्ता डायरेक्टली इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है। कुछ इनडायरेक्ट सोर्सेज भी होते हैं डाटा कलेक्शन के, तो उसके अंदर इनडायरेक्ट सोर्सेज क्या होंगे? इसमें अनुसंधानकर्ता स्वयं प्रत्यक्ष रूप से उत्तरदाताओं से संपर्क स्थापित नहीं कर पाता। डायरेक्ट सोर्सेज में उत्तरदाता, प्रश्नकर्ता उत्तरदाता से डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है। जो रिसर्चर है, अनुसंधान करता है, वो उत्तरदाताओं से डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है। लेकिन इनडायरेक्ट सोर्सेज के अंदर अनुसंधानकर्ता उत्तरदाताओं से डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होता। अप्रत्यक्ष सोर्स में मुख्यतः प्रश्नावलियाँ, दूरभाष साक्षात्कार, रेडियो अपील, पैनल पद्धति, ये सब चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रश्नावली की। प्रश्नावली नाम से ही पता चल रहा है, यानी प्रश्नों की एक सूची, एक तालिका। इसमें अनुसंधानकर्ता विषय से संबंधित जानकारी एक प्रश्नावली प्रश्नों के रूप में तैयार करता है, जिसको कि हम प्रश्नावली करते हैं, कहते हैं। और इस प्रश्नावली के द्वारा वह आसानी से अपने विषय से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकता है। जब अनुसंधान का क्षेत्र व्यापक होता है, जैसे कि हमने कहा था कि अनुसूचियाँ जो है, जहाँ पर अनुसंधान का क्षेत्र व्यापक नहीं होता वहाँ अनुसूचियाँ काम में आती हैं, तो उसके ऑपोजिट जहाँ पर अनुसंधान का क्षेत्र व्यापक होता है, बड़ा होता है, वहाँ प्रश्नावली काम में आती है, जहाँ पर कि सूचनादाता दूर दूर बिखरे होते हैं। तो प्रश्नों की एक सूची डाक द्वारा उनके पास पहुँचा दी जाती है। अब इसमें ध्यान रखने की बात है कि प्रश्नावली को डाक के द्वारा भेजा जाता है। अनुसूचियाँ फेस टू फेस बैठकर रिसर्चर के द्वारा भरी जाती हैं और प्रश्नावली को डाक के द्वारा प्रश्न का उत्तरदाता के पास में भेजा जाता है। सूचनादाता उस प्रश्नावली को भरकर और डाक द्वारा वापस अनुसंधानकर्ता के पास पहुंचाता है। ये विधि उन अनुसंधानों में तो और भी लाभप्रद है जहाँ पर कि सूचना को बार बार प्राप्त करना होता है। ऐसी जो रिसर्च होती है जिसके अंदर कि हमको बार बार कोई जानकारी चाहिए होती है, वहाँ पर इस विधि को हम ज़्यादा काम में लेते हैं। प्रश्नावली द्वारा प्राप्त सूचना में डाक खर्च तथा पहली बार की गई छपाई के अलावा अधिक व्यय भी नहीं होता, यानी आपके आने जाने का जो पेट्रोल का खर्चा है वो बच जाता है। सिर्फ पहली बार जब आप उस क्वेश्चन प्रश्नावली को छपवाते हैं तो वो खर्चा और डाक के द्वारा उसको भेजने का खर्चा, उतना खर्चा इसके अंदर आता है। ये स्रोत तभी लाभप्रद हो सकता है जबकि उत्तरदाता पढ़े लिखे हों। That is also important point. अनुसूचियों के अंदर उत्तरदाता को पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं था, लेकिन प्रश्नावली के अंदर चूँकि प्रश्नों का जवाब सूचनादाता के द्वारा ही भरा जाना है, इसलिए सूचनादाताओं का या उत्तरदाताओं का पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है। अगर वो पढ़े लिखे नहीं होंगे तो उस कंडीशन के अंदर वो प्रश्नों का जवाब नहीं लिख पाएंगे और ना उनका जो प्रश्नों का जो उत्तर है वो हमें समय समय पर मिल पाएगा। और इसका प्रयोग गंभीर महत्वपूर्ण अनुसंधानों में नहीं किया जा सकता, क्योंकि प्रश्नावलियों द्वारा सूचना जो है वो असत्य भी हो सकती है। बहुत कॉमन सी चीज़ है, अगर आपके पास एक प्रश्नों की तालिका आती है और आपको भरने के लिए कहा जाता है तो आप सोचेंगे कि इसको भरने से मुझे क्या मिलेगा, या फिर कई बार आप उसको भरते समय सोचेंगे, यार भरना ही तो है, कुछ भी भर के भेज देते हैं। तो आप उतना सीरियसली उस चीज़ को नहीं लेंगे। तो उस कंडीशन के अंदर जो ऐसे सीरियस मैटर्स होते हैं, जो सीरियस रिसर्च होते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च होते हैं, उनके अंदर इस विधि को काम में लेने से बचा जाता है। क्योंकि लोग कई बार गलत सूचनाएँ भी भर देते हैं, उसको सीरियसली नहीं लेते हैं और कई बार भर के भेजते भी नहीं हैं। इसलिए इस विधि को कम काम में लिया जाता है, जहाँ पर कि बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च होते हैं, वहाँ कम काम में लिया जाता है। दूसरा है दूरभाष साक्षात्कार। दूरभाष इज़ टेलीफोन एंड साक्षात्कार इज़ इंटरव्यूज, टेलीफोन इंटरव्यूज। इसके अंदर भी आप देख रहे हैं कि रिसर्चर और रेस्पोंडेंट दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं है, दोनों एक दूसरे के संपर्क में नहीं है। इसके अंतर्गत अनुसंधानकर्ता टेलीफोन के द्वारा उत्तरदाताओं से संबंध स्थापित करता है और अपने डाटा कलेक्ट करता है। ये विधि बड़े-बड़े शहरों में अनुसंधानकर्ता अपनाता है, जहाँ समय का अभाव होता है, जहाँ पर व्यक्ति आने जाने का जो समय खर्च होता है उससे बचाने के लिए वो टेलीफोन पर बात कर लेता है और टेलीफोन पर ही अपनी जो भी जानकारी चाहता है वो जानकारी प्राप्त कर लेता है। इससे न केवल समय की बचत होती है बल्कि कई कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं, जैसे कि लोग कई बार फेस टू फेस इंटरव्यू करने से हिचकिचाते हैं, आमने सामने एक दूसरे को देख के झाँप जाते हैं। तो इस विधि के द्वारा जहाँ आंकड़े प्राप्त करने हो वहाँ पर ये विधि बहुत ही सही रहती है। नेक्स्ट आता है रेडियो अपील। रेडियो सूचना प्रसारण का एक अच्छा साधन है। रेडियो द्वारा कई प्रकार के प्रोग्राम समय-समय पर प्रसारित किए जाते हैं, जो कि श्रोताओं एवं दिलचस्पी लेने वाले विभिन्न व्यवसाय के लोगों को आकर्षित करते हैं। तो इसमें रेडियो श्रोता अध्ययनकर्ता को संबंधित जानकारी दे सकते हैं, परंतु ये स्रोत विश्वसनीय नहीं है, क्योंकि श्रोता जो अपनी राय पत्रों द्वारा भेजते हैं उसमें कई बार आपके विषय से संबंधित बातें नहीं होती हैं, कुछ भी उलझुल बातें भी हो सकती हैं। तो ऐसी कंडीशन के अंदर इसको ज़्यादा उपयोग में नहीं लिया जाता। नेक्स्ट है पैनल टेक्निक, पैनल पद्धति। इस पद्धति के अंतर्गत कुछ लोगों का एक पैनल, एक ग्रुप बना लिया जाता है, जो कि अनुसंधानकर्ता की जनता के रुख, रुचि एवं वैचारिक भावनाओं की सूचना सामग्री प्रदान करते हैं। अनुसंधानकर्ता किसी विषय को लेकर बात करता है उस पैनल से, उस ग्रुप से, और वो ग्रुप के लोग जो हैं वो अपने अपनी राय जो है या लोगों की जो राय है उसके बारे में बात करते हैं। ये स्रोत काफ़ी विश्वसनीय है। इसके अंदर कमी सिर्फ ये है कि पैनल में कार्य करने वाले सदस्यों में अगर किसी प्रकार का मन मुटाव है जिससे कि वो एक दूसरे की निंदा करने लगें, आरोप प्रत्यारोप करने लगें, तो इसका प्रभाव जो है वो अनुसंधानकर्ता पर भी पड़ता है और उसे निष्पक्ष जानकारी प्राप्त नहीं हो सकती। तो वहाँ पर ये थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। अब हमने देखा कि सोर्सेज ऑफ डाटा के अंदर दो सोर्सेज थे, primary sources and secondary sources. Primary sources के अंदर फिर हमने दो फर्दर डिवाइड किया था, direct sources and indirect sources. Direct sources में अवलोकन, साक्षात्कार और अनुसूचियां थी, जिसके द्वारा डायरेक्टली रिसर्चर जो है वो डाटा कलेक्ट करता है, और इनडायरेक्ट सोर्सेज में प्रश्नावली, टेलीफोन इंटरव्यू, रेडियो अपील और पैनल मेथड था, जिसके द्वारा indirectly researcher primary data collect करता है। अब हम बात करते हैं प्राथमिक स्रोतों के गुण, Merits of primary sources. जो हमारे प्राइमरी सोर्सेज थे उनके Merits क्या हैं, उनके गुण क्या हैं। सबसे पहला गुण है स्वाभाविकता, नेचुरलनेस। हम देखते हैं कि इन स्रोतों के अंतर्गत अनुसंधानकर्ता उत्तरदाताओं से घनिष्ठ संपर्क स्थापित करता है, इसलिए जो भी जानकारी लोगों से उसे व्यक्तिगत संपर्क से प्राप्त होगी उसमें कृत्रिमता प्रवेश नहीं करेगी, उसमें आर्टिफिल आर्टिफिशियलिटी नहीं होगी, उसमें नेचुरलनेस होगी। उदाहरण के लिए जब अनुसंधानकर्ता सहयोगी निरीक्षणकर्ता के रूप में समुदाय के कार्यक्रमों में भाग लेकर जो सामग्री प्राप्त करता है वो निष्पक्ष होगी, क्योंकि समुदाय के लोग स्वाभाविक रूप से अपने कार्यक्रमों को प्रस्तुत करते हैं। आप किसी भी ग्रुप में गए, उस ग्रुप का हिस्सा बने और उस ग्रुप के लोगों के बिहेवियर की आपने स्टडी की, तो आ, उनका जो बिहेवियर होगा वो नेचुरल बिहेवियर होगा। अनटिल अनलेस आप उसको बताते नहीं हैं कि मैं एक रिसर्चर हूँ और मैं आपके बिहेवियर की, आपके जो कस्टम्स हैं उनकी मैं स्टडी करने के लिए आया हूँ, जब तक आप नहीं बताते तब तक उनका बिहेवियर जो है वो नेचुरल होगा, आर्टिफिशियल नहीं होगा। तो इसके अंदर जो इसका सबसे बड़ा गुण है कि आप जो स्टडी कर रहे हैं वो स्वाभाविक स्टडी होगी। नेक्स्ट वन इज़ वास्तविकता, रियलिटी। इस स्रोत द्वारा किसी तथ्य के बारे में वास्तविकता का ज्ञान होता है। जब अनुसंधानकर्ता समुदाय के व्यक्तियों के साथ बहुत घुल मिल जाता है तो वे व्यक्ति भी अनुसंधानकर्ता के साथ घुल मिल जाते हैं, उसे अपना मानने लग जाते हैं। दोनों के मध्य मानो कोई अंतर ही नहीं रह जाता, मतलब बहुत ज़्यादा वो एक दूसरे पर ट्रस्ट करने लगते हैं। और ऐसे वातावरण में वे मनोवैज्ञानिक रूप से नियंत्रित न होकर अधिक स्वतंत्र हो जाते हैं, जिसमें कि कई महत्वपूर्ण तथा गोपनीय मामलों की भी सही स्थिति का पता लग जाता है। जब आप किसी पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करने लगते हैं, विश्वास करने लगते हैं, तो आप उससे अपनी पर्सनल बातें भी शेयर करना शुरू कर देते हैं। तो वहाँ पर जो आपके पास जानकारी आएगी वो ज़्यादा रियल होगी, ज़्यादा वास्तविक होगी। थर्ड इज़ वैषयिकता, ऑब्जेक्टिविटी। प्राथमिक स्रोतों में वैषयिकता का पाया जाना एक बहुत बड़ा गुण है कि जो जैसा है उसका वैसा ही अध्ययन करना, उसमें अपनी खुद के विचारों का समावेश नहीं करना। इसमें सूचना प्राप्त करने की जो पद्धतियाँ, जो टेक्निक्स अपनाई जाती हैं, वे भी ऑब्जेक्टिविटी लाने में सहायक हैं। जैसे उदाहरण के लिए अनुसूची पद्धति द्वारा अनुसंधानकर्ता लिखित प्रश्नों के उत्तर उत्तरदाता से प्राप्त करता है शेड्यूल के अंदर। इसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि उत्तरदाता पक्षपातपूर्ण होकर उनका उत्तर देगा। सिर्फ सावधानी ये बरतनी पड़ती है कि जो प्रश्न है वो अस्पष्ट, टेढ़े मेढ़े और भ्रामक नहीं होने चाहिए। जब आपने क्वेश्चंस का एक सीरियल बना लिया, सवाल पूछ रहे हैं, तो उस सवालों के अंदर कहीं भी कोई आ, ऐसा नहीं कुछ मिक्स होने का सवाल हो या कुछ सवालों के जवाब जो है वो पक्षपात होकर उत्तर दिए जाए उनके, ऐसा कुछ नहीं है। बस आपके सवाल जो है वो क्लियर होने चाहिए। नेक्स्ट है विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। प्राथमिक स्रोतों में अधिकांश सामग्री निकट संबंध स्थापित करके प्राप्त की जाती है। फिर फेस टू फेस रिलेशंस होते हैं, बहुत क्लोज रिलेशंस होते हैं, पास में बैठकर आप किसी भी व्यक्ति से जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, अतः वो ज़्यादा विश्वसनीय होती है। अनुसंधानकर्ता को स्वयं पर भी विश्वास होता है कि उसने जो जानकारी प्राप्त की है वह स्वाभाविक रूप में है, ना कि किसी दबाव के फलस्वरूप। बहुत नज़दीक से किए गए अध्ययन के अंदर गलतियों की या धोखे की गुंजाइश जो है वो बहुत कम रहती है। लास्ट वन इज़ कम खर्चीली, लेस एक्सपेंसिव। इन स्रोतों से सामग्री प्राप्त करने में खर्च अधिक नहीं होता। अनुसूचियों के द्वारा दूर दूर के स्थानों पर निवास करने वाले लोगों से संपर्क स्थापित करके सामग्री को प्राप्त कर, कर सकता है। जब बार बार सूचना को प्राप्त करना होता है तो प्रश्नावली पद्धति को काम में ले लेता है। इसमें अनुसंधानकर्ता को घटनास्थल पर जाने या व्यक्तिगत संपर्क स्थापित करने की भी आवश्यकता नहीं होती। इससे समय की बचत होती है। तो हमने देखा कि प्राथमिक स्रोतों के गुण जो थे वो थे स्वाभाविकता, वास्तविकता, वैषयिकता, विश्वसनीयता और कम खर्चीली। ये इसके Merits हैं। Naturalness, reality, objectivity, reliability and less expensive.
अब कोई भी टेक्निक ऐसी नहीं हो सकती है जो कि जिसके कुछ Demerits ना हो। तो यहाँ पर प्राथमिक जो Primary सोर्सेज हैं उनके भी कुछ Demerits होते हैं, उनके भी कुछ दोष हैं, तो उसके बारे में भी जानना ज़रूरी है कि जहाँ गुण हैं वहाँ पर दोष क्या-क्या हैं। तो पहला दोष जो है वह है अभिनति की संभावना, संभावना यानी पक्षपात की संभावना। अभिनति इज पक्षपात। अनुसंधानकर्ता के सामने ये कठिनाई आती है कि वह साक्षात्कार लेते वक्त पक्षपात पर किस प्रकार से नियंत्रण प्राप्त करे, क्योंकि जब वो इंटरव्यू लेता है तो जैसे कि मैंने कहा कि इसमें मनुष्य मनुष्य का अध्ययन कर रहा है, तो कई बार हम इंटरव्यू लेते समय उस व्यक्ति के किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं और उसके अंदर हम अपने व्यूज़ को, जब उसकी बातें होती हैं उसके कुछ दोषों को छुपाने की कोशिश करते हैं, तो उस कंडीशन के अंदर हमारी जो स्टडी है उसमें पक्षपात आ जाता है। तो इसमें पक्षपात आने की संभावना रहती है, क्योंकि आप अगर किसी ग्रुप की स्टडी करने के लिए भी जा रहे हैं, वहाँ रह रहे हैं उन लोगों के बीच में, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि कभी आपको किसी से अटैचमेंट हो जाए, तो आप उसकी गलतियों को भी छुपाने की कोशिश करें या उसकी गलतियों को आप अपने नज़रिए से देखने की कोशिश करें। तो जहाँ पर अध्ययन में अनुसंधानकर्ता का खुद का नज़रिया आ जाता है तो वहाँ पर पक्षपात की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। दूसरा है अनुसूची द्वारा तथ्य सामग्री प्राप्त करने में कठिनाई, कि अनुसं-, अनुसूची के द्वारा यानी शेड्यूल के द्वारा जो तथ्य सामग्री एकत्र की जाती है उसमें कई कठिनाइयाँ आती हैं। पहला तो ये कि अनपढ़ इसका महत्व नहीं समझते, अतः या तो वे उत्तर देने में संकोच करते हैं या अधिक जोर दिया जाए तो उटपटांग जवाब दे देंगे। कई बार तो हो सकता है वो आपके सवालों को समझे ही नहीं, और अगर सवालों को समझ गए तो वो उसका उटपटांग जवाब देंगे। इसी प्रकार से प्रश्नावली के अंदर भी होता है कि प्रश्नावली आपने भेजी और उसके सवालों को अगर वो नहीं समझे या वो पढ़े लिखे नहीं थे, पढ़े लिखे थे तो उसके अंदर उस कंडीशन के अंदर वो सवाल नहीं समझे तो उसका उटपटांग जवाब दे देंगे या फिर जवाब ही नहीं देंगे। सामग्री एकत्र करने में असावधानी, ये थर्ड इसका डीमेरिट है कि अनुसंधानकर्ता प्राथमिक स्रोतों से सामग्री प्राप्त करने में स्वतंत्र होने के कारण उसका दुरुपयोग करता है। यदि उसे अधिक स्वतंत्रता नहीं मिलती तो वह शायद इसका प्रयोग बड़ा सावधानी से करता, क्योंकि वह फ्री होता है।
प्राइमरी सोर्सेज से डाटा कलेक्शन करने में फ्री होता है तो कई बार वो उसका मिसयूज़ भी करता है कि उसको जितने शेड्यूल्स फिल करने हैं उसके अंदर कुछ शेड्यूल्स अगर फिलअप नहीं कर पाए तो वो अपने लेवल पर उनको फिल कर लेता है। तो ऐसी कुछ परेशानियाँ जो हैं, दोष जो है वो इस पद्धति के रहते हैं। तो आज हमने देखा कि किस प्रकार से डाटा जो होते हैं उसके टाइप्स क्या होते हैं, फिर सोर्सेज कौन-कौन से होते हैं और उन सोर्सेज में भी हमने प्राइमरी सोर्सेज की स्टडी की, प्राथमिक स्रोतों की, और प्राथमिक स्रोतों में भी डायरेक्ट सोर्सेज और इनडायरेक्ट सोर्सेज की स्टडी की कि प्राथमिक में भी प्रत्यक्ष स्रोत और अप्रत्यक्ष स्रोत क्या होते हैं और फिर प्राथमिक स्रोतों के गुण और दोष क्या होते हैं।